कहते हैं माता वैश्णोंदेवी के पास आप बुलावा आने पर ही जा सकते हो तो फाइनली मेरा बुलावा आ ही गया हाई मेरा नाम है काम्या और मुझे ट्रावल करना बहुत पसंद है माता नानी का बुलावा मुझे उस दिन आया जिस दिन मेरी मुंबई के लिए return flight थी सो बारा किलो मीटर और छे घंटे की track छोड़ कर मैं गई हलिकॉप्टर से और पहुच गई मावैश्टो देवी के पास सिर्फ तीन मिनिट में टिकेट आपको काफी एडवास में बुकिंग करनी होती है बड़ आई गॉट लखी as there was a cancellation रिटाउन फ्लाइट का कोस्ट है 4200 हेलिपाट से मंदिर धाई किलोमेटर की दूरी पर है 30-40 मिनिट की वॉक या 15 मिनिट की घोडे की सवारी से आप मंदिर पहुच सकते हैं मंदिर के अंदर आप कोई सामान नहीं ले जा सकते so either keep it in locker or travel light temperature was between 1 and 3 degrees थंड ज्यादा थी और इसलिए rush कम मादरानी के दर्शन जल्दी हो गय फिर मैने ले रोपवे की 100 रुपे की टिकेट और पहुच गई भैरवनात के मंदिर सिर्फ 5 मिनिट में जर्नी सिर्फ 5 मिनिट की थी पर केबल का और मंदिर की लाइन काफी लंबी दर्शन के बाद I took a horse ride back to the helipad official price for this is 300 रुपीज और वक्त लगा 45 मिनिट पर रास्ते में काफी entertainment मिला टोटल समय लगा चार घंटे और पैसे लगे 4,600 रुपीज तो आप भी प्लान कीजिए वैसे अब ही रास्ता काफी अच्छा बन गया है अगर आप ट्रेक करना चाहते हैं फूड और ट्रावल की दुनिया से जुड़ी information के लिए दूणोड कीजे ते कुरीटेल्स अप Link in bio जय माता दी